नमस्कार दोस्तों, आज मैं जो आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों, इससे आप अपना घंटों का, दिनों का काम कुछ मिन्टों में सेकंड्स में कर सकते हैं क्या होता है दोस्तों, हमारे पास कई बार multiple files होती हैं, जैसे कि आपके पास खुद सारी file हैं, अलगलग quarter 1 के अंदर, quarter 2 में, quarter 3 में different sales हैं, या आपके पास अलगलग branch से, अलगलग customer से आपके पास data आता है, जिनका format जिनके header same है, और उन सब file को आपको इकठा console करना है या merge करन है, तब आपको problem क्या होती है कि हर एक file को आपको individual ही open करना होता है, फिर वहाँ से copy करना होता है, और उसके बाद उसको paste करते जाना है, कई बार एक ही file में आपके बास multiple seeds होती हैं, जैसे for example, हम quarter 1 sales की बात करते हैं, मैं आपके लिए file खुलने जा रहा है, और इस file में देखे क्या quantity की sale हुई, क्या amount की sale ही, इसी तरह राज की seats बनी हुई है, इसी तरह महोन की seats बनी हुई है, तो यह मेरे पास different different seats है, अभी मेरे पास 3 seat है, कई बार इसमें मेरे पास even 20-30-50 seats भी हो सकती है, या एक seat भी हो सकती है, और इसी तरह से मेरे पास data quarter 2 का है, quarter 3 का, quarter 4 का, अभी चार ले रहा है और यह वासकता है करना है उसमें ची का नाम भी रहे यह कैसे करना रहे तो दोस्तों यह जो चीज है इसको करने के लिए आपको एक utility वो डाउनलोड करनी पड़ेगी इंटरनेट से और यह जो utility है यह MVP रहे हुए है Rondi Brune फोर्ट शांदा उन्होंने अपने काम सेर के हुए है 3 of course उन्होंने सेर किया हुए यह देखे उनकी site है Rondi Brune तो इसके अंदर आप देखेंगे यहां पे है RDB Merge Excel Merge Adding for Excel for Windows तो Windows के लिए उन्होंने यह बना रखा है और इसमें आप जब नीचे जाएंगे तो यहां पे इसके बारे में पूरा इजोने digits दे रखी है मैं आपको इसी के बारे में बताने जा रहा हूँ यहां पे आप दाउन्डोड कर सकते हैं Excel 2007 से लेके 2016 अगर आपका version है और अगर उससे पुराना भी किसी का version है तब भी उसके लिए यहां पे utility बने लिए है छोटी सी फाइल है आपने इस utility को पहले अपने यहां पे system में डाउन्डोड करके और save कर देना है आप इसमें जाएंगे यह chip फाइल जैसे आपकी यहां पे आएगी और यहां से आपकी डाउन्डोड हो जाएगी अब आपने इसमें क्या करना है यह जो file यहीं पे आपने रखनी है अब आप जाएगे एक एक्सल के अंदर अपने normal Excel के अंदर और कैसे इस utility को अपने यहां पे आपने डाउन्डोड करना है आप file पे चले जाएंगे file में जाने के बार आप option में जाएंगे option में जाने के बार आप देखिए यहां पे आपको tap में जाएगे यह एडिंस आप एडिंस में चलेगे एडिंस के अंदर जब आप जाएंगे तो सबसे last यहां पे जब नीचे देखेंगे यहां पे manage Excel एडिंस यहां पे आपको different different शीज़े लेकिन आपने किसी को रखना है एडिंस यहां पे आप वो में जाएंगे और उसके बाद आपको नज़र आएंगे जो एडिंस इसके अंदर already available हैं लेकिन आप यहां पे देखेंगे हमारी जो एडिंस जिसके हम बात कर रहे हैं वो यहां पे अवेडिंस नहीं है दोस्तों अब मेरे को अपना एडिंस यह डालना है तो उसके लिए दोस्तों मेरे को क्या करना पड़ेगा मैं इसमें browse पे जाओगा और browse पे जाने के बाद मे जोट नहीं है यहां पे लिए और यहां पर इखेंगे इसके और उसके बाद आप करने के बाद जोटने के वाद जब आप ईटा पे जाएंगे तो यहां पे डेटा पर आप देखिए यहाँ पे अलग से एक आपको टैब यह नजर आ जाएगा डैटा सीट के अंदर सबसे लाश्ट के अंदर और जहाँ पे लिखावा है आड़ी बंड एडिन यह बंड का जिए आपका पूरा का पुराइक अलग से कमाड यह टैब सब यहाँ पे आ जाएगा अब आप रणी हो में जो और आप यह पर्माइन होगी है आप आप अलग से के अलग से कलिक करने हृष और देखें अब फोल्ड की लोगेशन को आई लेकिन अगर आपको single file की multiple seats को बज़ करना है तो इसको आपने प्लिक करने की जूर्ट नहीं है और उसमें आप देखिए मैंने इसमें में गया और मैंने ब्राउज पे प्लिक किया और इसमें यह पूछ रहा है इसके अगर आप देखोंगे मेरी चार पड़ी है यहां पर उसके बाद मैंने इसको ओके बोलने के बाद यहां पर इसका पाथ आगया देखिए इसको भी टिक कर सकता हूँ अगर मेरे को फोल्डर के अंदर सब फोल्डर परें उसको भी अगर मेरे को मर्ज करना है अब उसके बाद यह पूछ रहा है इसको एक्सर यह कोश्चन बार पाला रखिए तो यह आपकी एक्सर लेकी सारी खायले इसके बाद देगा अब यह पूछ है अगर आपको पर्टिक्वलर पाइल उसको आप स्लेक्ट परना चाहते हैं तब तो आप इस रेडियो बटन मेरे चीजिए या आप बंड ओल्ड फोल्डर इन लोकेशन जो हमने लोकेशन दिए उसमें सारी फाइल को बटना चाहरे हैं तो यहां पर आप इसको टैरे दीए अधर वाई आप किसी फोल्डर में से कोई फाइल जिस नाम को कंटेन करती है उसको भी आप इसमें स्टार्टिंग विद या कंटेंस विद आप इसमें दे सकते हैं तो आप इसमें ले लिए लिए फोल्डर इंदा फाइल सेक्शन अब उसके बाद यह पूछ है वीच वर्क सीट तो दोस्तों इसके अंदर आप जैसे जैसे यह पूछता जा रहा है आप प्रेक्स तरोगे आपको पता रख जाएगा तो यूज दा सीट इंडेक्स का मतलब कि आपको पहली सीट मर्ज करनी है दूसरी सीट मर्ज करनी है तीसरी मर्ज करनी है अगर आप बोलते हो कि मेरे को वर्क सीट का नेम है कि मेरे को जिस वर्क सीट को बज करना चारा हूं उसका नाम दूँगा तो उसका नाम दे सकते हो और अगर आपको सार तो आप इसको प्लिक कर लीजिए सारी फाइले और सारी उसके अंदर वक्सिट्स आपको मर्ज कर लिए या फिर आप इसके अंदर फर्दर इसके कुस्टमाइज कर सकते हैं तो यहां पर देगे कितनी बड़ी यह बना रखती है यहां पर भी आपको पूरा फोल्डर और उसकी सारी फाइले और सारी फाइलों की सारी वक्सिट्स आइंड गोईंटू मर्ज अब इसके अंदर यह बाई रिपोर्ड की कल्कों गल्पी से आपसे ठिक ना हो जाए इसने बाई रिपोर्ड के वर तीन ग्रों बज कर रहा है लेकिन आप इसके इंदर कर सकते हो फिर्टर में अब यह बिया अब यह पूर्स है एड फाइल ने आपको करना चाहरे हो पेस्ट एज वेल्यू करना चाहरे हो यस तो जो जो बाई डिपोर्ड इस पे दे रख़्िए दो बोस्तों वो चीज आपको ले लेने चीए एक बार आपको सीखने के लिए बाद में वंस आप इसके लिए रहे हो जाओगे तो आप इसके डिप्रेंट अधर ओप्शन भी यूज कर सकते हैं तो आपकी एड फाइल ने है पेस्ट एज वेल्यू को अगर आप जाते हो कि इस जैसे आपी बटन को क्लिक करेंगे दोस्तों तो देखों इसको क्लिक किया है तो इसके बाले चैना सीट इसके बाद करह rival जो जो फाइद आपकी देखिए quarter 1 भी आ गया quarter 1 के बाद उसके बाद quarter 2 की भी इसके वह इसके बीदा आ गया quarter 3 भी आ गया quarter 3 भी और हर एक seat के लिए नाम आपके कौन सी seat इसने merge किये फिर उसके बाद यह header आगया उसका कि क्या item आपका रहने वाला है क्या date थी उसकी date इसके व यहाँ पर आप जाएंगे और इसके अंदर जाकर के आपने इसको बोल दिया format sales तो यहाँ पर जाकर के आप इसको date के अंदर जो भी आपको लगता है कि मेरे को ultimately custom वाला देना है तो आप custom दे सकते हो कि मेरे को date जो है यह चीए DDMMYY तो आप इसको ऐसे भी कर दीजे देखिए तो यह आपका आगे जेट यह आपका header आ रहा है तो कि दूसरी file है दूसरी seat है यह विजे की seat है फाइल होई है फिर उसके बाद गाज की seat है उसके आपकी दूसरी अलगलग seat से आपे नजर आए यह पूरी की पुरी आपकी बर्ज होगे लोग seat में क्या दिखा रहा है कि क् किस देट और ताइम यह आपने इसको मज़ किया है यह तो आपको एजिए ग्लैंस आपको पता लगा जाती है इस लोग सीट लिवारा अब आपके बढ़ हो गई, अगर आपको लगता है कि आपको ये पोलब आपको रखना है, सीट का तो रखिए, अगर वाइज आप इसको फटा सकते हैं, इसको आप फिल्टर डगा सकते हैं, संपोर्सिय पहले बने, और इसके अंदर ये देखे, सारी सीट्स आपको नजर आ ये श्क्रिया बोहन राज भीज है, ये चार सीट्स आपको यहां पर नजर आ रही है, जो कि हमारी यहां पर मर्ज हुई है, यहां पर सारी के सारी करते हैं, ठीक है दोस्तों, और इसके उपर आप पीवेट कर सकते हो, कोई भी आपको एनलसीज गड़ना है, तो बड़ा ही मर्ज के अंदर तो यहां पर आप सिंदल सीट का भी नाम दे सकते हो, जैसे इसके अंदर मेरे को केवल राज की सीट्स को मर्ज करना है, तो आप यहां पर मैंसन कर सकते हो, कि मेरे को केवल और केवल राज की सीट्स मर्ज करना है, ठीक है दोस्तों, और इसको आप कीजिए और फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो, कोई भी अगर आपकी कोई कमेंट्स हो, तो आप इसमें लिखिये, और I'll be happy to solve all your query, और उसके वलावा कोई आपका suggestion है, सुझाओ है, तो उसको भी मैं process करूँगा, कि मैं आपके लिए, उसका करूँ मैं आपके लिए, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, जैदू